सो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सबके सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दो Tata Ace HT के बारे में। ये दोस्तों दोनों डिमांडेबल गाड़ियाँ हैं और दोनों मार्केट में बहुत ही धूम मचा रखी है दोनों गाड़ियों ने। तो चलिए मैं वीडियो से आता हूँ तो दोनों गाड़ियों को आपको चेकआउट करता हूँ, आपको विजिट करवाता हूँ। ये दोस्तों पहली जो गाड़ी रहने वाली है वो रहने वाली है दो हज़ार चौदह मॉडल Tata Ace HT। इस गाड़ी के ऑल डॉक्यूमेंट्स ऑल पेपर्स के अगर बारे में बात करें तो जी हाँ दोस्तों कंप्लीट मिलने वाले हैं और ये गाड़ी सेकंड ओनर रहने वाली है और इस गाड़ी के इंश्योरेंस वगैरह जो आपको बिल्कुल कंप्लीट मिलने वाला है और इस गाड़ी का जो टैक्स वगैरह है वो लाइफ टाइम मिलने वाला है। और जो दूसरी गाड़ी रहने वाली है दो हज़ार उन्नीस मॉडल जनवरी महीने की रहने वाली है और ये गाड़ी चली हुई है मात्र जो दस हज़ार चार सौ किलोमीटर ओरिजिनलिटी में। जैसे आप कंपनी से रिकॉर्ड भी चेक करवा सकते हो, दस हज़ार चार सौ किलोमीटर गाड़ी रनिंग हो रही है और बिल्कुल शानदार न्यू शोरूम कंडीशन गाड़ी मिलने वाली है दो हज़ार उन्नीस मॉडल गाड़ी। और इस गाड़ी के ऑल डॉक्यूमेंट्स ऑल पेपर्स की अगर बारे में बात करें तो इस गाड़ी के ऑल डॉक्यूमेंट्स ऑल पेपर्स भी जो आपको पूरे कंप्लीटली मिलने वाले हैं। इंश्योरेंस जो आपको बिल्कुल रनिंग कंडीशन में मिलने वाला है, दोनों गाड़ियों का इंश्योरेंस रनिंग कंडीशन में मिलने वाला है और दोनों गाड़ियों का टैक्स बिल्कुल लाइफ टाइम टैक्स मिलने वाला है। जो दोस्तों एक गाड़ी रहने वाली है दो हज़ार चौदह मॉडल, दोनों गाड़ियों की अगर 360 डिग्री एंगल से कंडीशन की अगर बारे में बात करें तो बिल्कुल ज़बरदस्त मिलने वाली है। दो हज़ार उन्नीस मॉडल गाड़ी मात्र जो दस हज़ार चार सौ किलोमीटर गाड़ी रनिंग हो रही है। दो हज़ार जो चौदह मॉडल गाड़ी रहने वाली है वो सेकंड ओनर रहने वाली है और जो दो हज़ार उन्नीस मॉडल रहने वाली है जनवरी महीने की वो फर्स्ट ओनर रहने वाली है। और दोनों डिमांडेबल गाड़ियाँ हैं, दोनों की डिमांड मेरे पास बहुत ज़्यादा आई थी, इसलिए मैंने दोबारा से वीडियो बनाया आप सबके लिए और गाड़ियाँ रिसर्च करके भी लेकर आ चुका हूँ। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं जो वीडियोज़ पोस्ट करता हूँ वो सब जो मैं आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड के अनुसार और आपकी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट के अनुसार ही करता रहता हूँ। तो दोस्तों मैं डिमांड के अगर बारे में बात करूँ दो हज़ार चौदह मॉडल वाली गाड़ी की, तो उस गाड़ी की डिमांड रहने वाली है ओनली फॉर दो लाख चालीस हज़ार रुपये कैश में। ये दोस्तों मात्र दो लाख चालीस हज़ार रुपये कैश में लाइए और दो हज़ार चौदह मॉडल Tata को अपने घर ले जाइए। और रही बात दो हज़ार उन्नीस मॉडल गाड़ी की जो जनवरी महीने की है, उस गाड़ी की रेट रहने वाली है चार लाख तीस हज़ार रुपये कैश में। तो दोस्तों चार लाख तीस हज़ार रुपये आपको कैश में पे करने होंगे। और रही बात लोन की, तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ अगर आपकी फाइनेंशियल प्रोफाइल अगर अच्छी है तो लोन ईजिली अवेलेबल हो जाएगा 85% प्लस तक। इसलिए मात्र जो है चालीस पचास हज़ार के आसपास आपको डाउन पेमेंट जमा करवाना पड़ेगा और इजीली दोनों गाड़ियों पर लोन हो जाएगा। चाहे इस दोनों में से कोई सी भी खरीद लो या फिर दोनों एक साथ खरीद लो, मतलब चालीस चालीस हज़ार के आसपास डाउन पेमेंट आपको जमा करवाना होगा अगर आपकी फाइनेंशियल प्रोफाइल अच्छी है तो। और रही बात इस गाड़ी के एड्रेस की, तो पूरा का पूरा एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है दोनों गाड़ियों का। दोनों गाड़ियां सेम जगह खड़ी हुई है और दोनों का एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है और कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है। आप डायरेक्ट नीचे डिस्क्रिप्शन से इन गाड़ियों के कॉन्टैक्ट मतलब एड्रेस को पता कर कर इन गाड़ियों की जो फटाफट परचेज भी कर सकते हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं आपको दोनों गाड़ियों को। Let start.
सो दोस्तों दोनों गाड़ियों को आप चेकआउट कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 2014 मॉडल Tata Ace HT के बारे में। तो दोस्तों इस गाड़ी की जो फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो, बिल्कुल सेंटर में जो टाटा का लोगो देखने को मिल जाएगा। फ्रंट टायर की अगर बारे में बात करें तो बिल्कुल फोर्टी परसेंट प्लस तक जो इस गाड़ी का फ्रंट का टायर कंप्लीटली देखने को मिल जाएगा। मॉडल वाइज देखिए तो ठीक ठाक कंडीशन का मिलने वाला है। इस गाड़ी की जो बॉडी है, कार्गो बॉडी है, उसके कलर वगैरह हो रखा है अच्छे से। केबिन के अगर बारे में बात करें गाड़ी के इंटीरियर की, तो ये भी बिल्कुल साफ़ सुथरा मिलने वाला है अकॉर्डिंग टू मॉडल की वाइज बात करें तो। मैनुअल गियर लीवर मिलने वाला है। मीटर्स की अगर बारे में बात करें तो एनालॉग मीटर मिलने वाला है बिल्कुल सेंटर पॉइंट में। जी दोस्तों डैशबोर्ड के बिल्कुल सेंटर पॉइंट में जो मीटर मिलता है इस गाड़ी के अंदर। और बेस्ट क्वालिटी के सीट कवर्स वगैरह यूज हो रखे हैं, जो कि लॉन्ग ड्राइव पर इस गाड़ी को अगर आप ड्राइव करते हो तो ज़्यादा थकान वगैरह ऐसा कुछ नहीं होता है। सो दोस्तों देख सकते हो रियर के टायरों की अगर बारे में बात करें तो बिल्कुल 95 परसेंट प्लस तक कंप्लीट मिलने वाला है। और कबाड़ी के पाटे वगैरह जो इस गाड़ी के अंदर बड़े हुए हैं, जो कि हेवी लोडिंग अगर ढालते हो इस गाड़ी के अंदर तो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ये दोस्तों कंपनी क्लेम करती है उससे भी दोगुना माल ये गाड़ी लोड करके ले जा सकती है कबाड़ी के पाटे बढ़ने के बाद में। सो बॉडी को देख सकते हो, कार्गो बॉडी, जैसे कि मैंने पहले बता दिया था कि रिसेंट में इस गाड़ी का कलर हुआ है अभी तक तो बॉडी का। सो इस गाड़ी का फर्श वगैरह को देख सकते हो, गाड़ी जो कार्गो बॉडी है उसके फर्श वगैरह को देख सकते हो, ये भी कंप्लीट ठीक ठाक कंडीशन का मिलने वाला है। 2014 मॉडल गाड़ी है, रेट वगैरह मैंने पहले ही बता दी थी। और इस गाड़ी का एड्रेस वगैरह नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा का पूरा दिया हुआ है। रियर के टावर को भी आप देख सकते हो, ये भी कंप्लीट मिलने वाला है। बैटरी वगैरह बिल्कुल जो ठीक ठाक की कंडीशन की मिलने वाली है। चाहे कोई सा भी मौसम हो, विंटर हो, सर्दी हो, गर्मी हो, मतलब कोई सा भी मौसम हो, स्टार्टिंग वगैरह में कुछ प्रॉब्लम होती नहीं है इस गाड़ी के अंदर। वो इसलिए नहीं होती है, अगर गाड़ी की बैटरी अच्छी होती है तो स्टार्टिंग वगैरह में कुछ भी इशू नहीं होता है इन गाड़ियों के अंदर। सो लाइट की अगर बारे में बात करें हेडलाइट की, तो चौकोर शेप के अंदर इस गाड़ी की हेडलाइट देखने को मिलने वाली है और ये गाड़ी काफ़ी अच्छी लगती है। सो दोस्तों देखते हो मार्केट में काफ़ी डिमांडेबल गाड़ी मानी जाती है Tata Ace HT। सो तो दोस्तों देखते हो ये तो हो गई 2014 मॉडल गाड़ी, दो लाख चालीस हज़ार के आसपास इस गाड़ी की डिमांड रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के बारे में, 2019 मॉडल के बारे में। तो इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो, बिल्कुल शोरूम कंडीशन गाड़ी मिलने वाली है। ये दोस्तों बिल्कुल शोरूम कंडीशन गाड़ी मिलने वाली है। दो दस हज़ार चार सौ किलोमीटर, ये दोस्तों मात्र दस हज़ार चार सौ किलोमीटर गाड़ी ओरिजिनलिटी में चली हुई है, कुछ भी नहीं बिगड़ा हुआ है दोस्तों इस गाड़ी के अंदर। टायर भी अभी तक कंपनी के साथ के ही है। सो आप देख सकते हो कितने घिसे हुए हैं। जी दोस्तों बहुत ही कम ग्रिप घिसी हुई है अभी तक, बिल्कुल अस्सी परसेंट प्लस तक कंप्लीट टायर मिलने वाले हैं। सो इस गाड़ी के केबिन वगैरह का भी देख सकते हो, इस गाड़ी के अंदर मैं खुद मतलब चेक वीडियो बना रहा था तो नई की फीलिंग आ रही थी इस गाड़ी के अंदर। सो ब्रेक पेडल वगैरह को इनको देख सकते हो, ये भी बिल्कुल घिसे हुए बिल्कुल भी नहीं है। अगर ज़्यादा मतलब लंबी चलती है ना गाड़ी तो पेडल वगैरह घिस जाते हैं। सो इस गाड़ी का भी मीटर बिल्कुल सेंटर में मिलने वाला है और म्यूजिक वगैरह इस गाड़ी के अंदर नहीं लगा हुआ है, आफ्टर मार्केट आपको लगवाना पड़ेगा अगर इस गाड़ी को आप खरीदते हो तो। और कंपनी फिटेड सीट कवर वगैरह मिलने वाला है, मैनुअल गियर लीवर मिलने वाला है, इसलिए मैनुअल गाड़ी, इसलिए मैनुअल गियर लीवर आपको मिलने वाला है, मतलब मैनुअल ट्रांसमिशन वगैरह।
सो कंप्लीट देख सकते हो। मतलब इस गाड़ी का जो केबिन है, केबिन चेचिस बिल्कुल न्यू है और बॉडी तो आपको पता है कि न्यू रखवाई हुई है इस गाड़ी के अंदर। कार्गो बॉक्स है वो न्यू है, कुछ भी नहीं बिगड़ा है इसका तो अभी तक तो। और थोड़े बहुत जो है कबाड़ी के पाटे भी बढ़े हुए हैं। ये दोस्तों एक कबाड़ी का पाटे आगे का बढ़ा हुआ है और दो कबाड़ी के पाटे जो पीछे के बढ़े हुए हैं, जो कि हेवी लोडिंग के लिए बहुत अच्छी बात है। रियर के टायरों को भी आप देख सकते हो, ये भी बिल्कुल सत्तर परसेंट प्लस तक अपोलो का कंप्लीट टायर मिलने वाला है। सो पीछे के सस्पेंशन कबाड़ी के पाटे को देख सकते हो, बिल्कुल साफ़ सुथरी आपको गाड़ी मिलने वाली है। जी दोस्तों कोई भी भाई, कोई भी पर्सन, कोई भी व्यूवर कोई न्यू टाटास लेने के लिए सोच रहा हो तो एक बार इस गाड़ी को ज़रूर देख सकता है वो। जी दोस्तों बिल्कुल साफ़ सुथरी शोरूम कंडीशन मिलने वाली है और रीजनेबल प्राइस में। जी दोस्तों वीडियो के साथ से जो भी प्राइस रेंज बताई जाती है वो ओनली फॉर आस्किंग प्राइस होती है। फिक्स प्राइस वही होती है जब आप ऑन टेबल आकर विजिट करते हो, गाड़ी आपको पसंद आती है। जी दोस्तों कोई भी वीडियो की सहायता से जो भी गाड़ी आप देखते हो तो पहले खुद आकर देखिए, टेस्ट ड्राइव लीजिए। टेस्ट ड्राइव का कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। आपको गाड़ी पसंद आती है तो फिर बाद में डीलिंग का प्रोसेस कंप्लीट कीजिएगा। उस टाइम जो भी होता है डिस्काउंटेड हो सकता है। और इस गाड़ी के अंदर बैटरी भी जो है अभी तक कंपनी के साथ की मिलने वाली है। गाड़ी कुछ भी नहीं चली हुई है, इसलिए स्टार्टिंग वगैरह में कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बिल्कुल न्यू बैटरी मिलने वाली है। इस टायर को भी देख सकते हो, सभी टायर मतलब आगे के टायर एट्टी परसेंट प्लस तक मिलने वाले हैं और जो रियर के टायर है वो seventy two seventy five percent plus तक मिलने वाले हैं। तो दोस्तों देख सकते हो दो टाटास दिखाई मैंने, एक तो दो हज़ार चौदह मॉडल और एक दो हज़ार उन्नीस का मॉडल। एक तो बिल्कुल शोरूम कंडीशन गाड़ी मिलने वाली है, मतलब बिल्कुल ही नाम ही यूज्ड है इस गाड़ी का दो हज़ार उन्नीस मॉडल का, बल्कि यूज्ड नहीं है गाड़ी, बिल्कुल शोरूम कंडीशन मिलने वाली है। और दो हज़ार चौदह मॉडल गाड़ी मैंने दिखाई दी है, दोनों की प्राइस रेंज बता दी है, एड्रेस पूरा का पूरा नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप डायरेक्ट नीचे डिस्क्रिप्शन से इस गाड़ी का एड्रेस पता कर कर या फिर डायरेक्ट हमारे से कांटेक्ट कर कर भी इस गाड़ी को जो है फटाफट कर सकते हो। इसको क्या है कि दोनों को भी, दोनों में से कोई किसी भी गाड़ी को जो है खरीद सकते हो। और नेक्स्ट कौन सी गाड़ी चाहिए दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं जो वीडियोस पोस्ट करता हूँ वो सब जो मैं आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड के अनुसार ही करता रहता हूँ।